जब भी हम auditions पे जाते हैं, हमको स्क्रिप्ट मिलती है, हमें समझना जरूरी होता है कि ये जो कैरेक्टर दिया है वो कौन है, क्या है, क्या सोच रहा है, क्यों सोच रहा है, वो अगर ऐसा कर रहा है तो क्यों कर रहा है। Hello and welcome back to my channel. थोड़ी सी मस्ती, थोड़ा सा entertainment एंड थोड़ा सा ज्ञान, ज्ञान ऑन Acting एंड Casting. तो जो लोग पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं उन्हें मैं थोड़ा सा अपने बारे में बता दूं। मैं हूँ स्वेतलाना, इंडिया से हूँ, लेकिन दुबई में पिछले दस साल से रह रही हूँ। बाय प्रोफेशन actor हूँ एंड Casting डायरेक्टर। दुबई में अप्रोक्सीमेटली मैंने 300 to 350, no actually 400 projects की Casting की हुई है, including TV commercials, photoshoots and एक दो फिल्म्स भी की हुई हैं। बट मेनली दुबई में जो मार्केट है वो है TV commercials का। सो यहाँ पे जितने भी कास्टिंग्स होती हैं TV commercials के, हमारी कंपनी के पास आती है and I help them with the casting. तो अगर आपको भी इंटरेस्ट है दुबई में शूट करने का तो जरूर रजिस्टर कीजिए with Yoocasta dot com. Currently मैं रीड कर रही हूँ ये book Indian method in acting. ये प्रसन्ना हेगड़े सर की है, जिनका वर्कशॉप भी मैंने अटेंड किया था, आज मैंने बताया था अपने पहले वीडियो में। पहले दो चैप्टर्स में हमने इनके दो चैप्टर्स को पढ़ा है और आज तीसरा चैप्टर पढ़ेंगे हम, विच इज द motivation. तो इस चैप्टर को मैं पढ़ती हूँ and then in every video I try to tell that chapter कि उस चैप्टर में क्या बताया गया है, ताकि जिन लोगों के पास ये बुक नहीं है या जो लोग वर्कशॉप्स नहीं अटेंड कर सकते, शायद मेरा ये वीडियो उनके लिए थोड़ा हेल्पफुल हो। मैं कोई Acting कोच नहीं हूँ, लेकिन अपने एक्सपीरियंस के साथ और जितना मैंने पढ़ा है या थिएटर में सीखा है वो थोड़ा सा ज्ञान या जो नॉलेज है वो मैं आप सबके साथ शेयर करती हूँ, ताकि कहीं ना कहीं हम एक दूसरे की हेल्प करते हैं। तो हो सकता है कि कुछ बातें जो मैं बोलूँ वो आपने कहीं नहीं पढ़ी या आपको लगता है कि किसी बुक में कुछ और पढ़ा है, आपने कुछ और सीखा है, तो absolutely you can continue with that and आप भी शेयर करें ताकि आपके साथ साथ मैं भी सीख सकूं। यह है कि जब हमें एक स्क्रिप्ट मिलती है हम उसे इमीडिएटली पढ़ना शुरू कर देते हैं, लाइंस याद कर लेते हैं और अपने दिमाग में उसका एक, एक छवि बना लेते हैं, उसी रास्ते को फॉलो करते हैं। वेयर एज आइडियल वे ये होना चाहिए कि हम पहले कैरेक्टर को समझें, जो एक राइटर ने लिखा है कैरेक्टर, उस कैरेक्टर को अच्छे से समझे, वो कैरेक्टर क्या चाहता है, क्यों चाहता है, वो क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है। ये जो फैक्टर्स हैं इनको कहते हैं motivation ऑफ अ कैरेक्टर।
कैरेक्टर अगर घूम रहा है, बहुत तेज घूम रहा है, तो वो ऐसा क्यों कर रहा है? अगर उसके पीछे कोई कारण होगा, तो वो जो कारण होता है, वो जो रीजन होता है, वो जो पर्पस होता है, उसको कहते हैं motivation. और हर एक चीज के पीछे एक motivation जरूर होता है। बस एज एक्टर्स हमारा ये काम होता है कि हम उस motivation, उस पर्पस को पहचानें, खोद के निकालें उस स्क्रिप्ट में से। और जब वो motivation हमारे पास होता है, तब ऑटोमेटिकली हमारा कैरेक्टर एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में चला जाता है और हमें ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती उस चीज पे। इन द सेंस, हम जैसे कई बार हम सोचते हैं कि एक actor है, वो हाथ कैसे रखे, क्यों रखे। जैसे कई बार हमने देखा है कि एक्टर्स कंफ्यूज होते हैं, ऐसे हाथ रखेंगे फिर एकदम से रख लेंगे, उनको समझ में नहीं आता कि हम हाथों का क्या करें। ये एक बहुत सी बेसिक प्रॉब्लम है बहुत सारे न्यू एक्टर्स की जो अभी अभी शुरू कर रहे हैं। तो उनके लिए ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट होगा कि हमारा जो ध्यान है वो हमारे हाथ पे नहीं होना चाहिए। जब हमारा ध्यान हमारे motivation पर होगा, हाथ की पोजीशन ऑटोमेटिकली फिक्स हो जाएगी और हमें उस पर काम नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। जैसे कि हमने हमारे पिछले वीडियो में बताया था कि actor एंड कैरेक्टर ये दो अलग-अलग एंटिटीज होती हैं और हमें इन्हें मैकेनिकली जोड़ना पड़ता है Acting में, वेर एज रियल लाइफ में ये दोनों इंटरनली हमारे अंदर से नेचुरली निकलती हैं। जिन लोगों ने, जिन लोगों को ये नहीं मालूम है तो मेरा ये पहला वाला वीडियो आप जरूर देखें, उसके बाद ये वीडियो देखें ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए। तो जैसे कि हमने पहले बताया था कि एक actor होता है और एक कैरेक्टर होता है, इन दोनों को हम स्टेज पे या Acting में मैकेनिकली बाइंड करते हैं, where as in real life ये हमारे अंदर से नेचुरली निकलता है, क्योंकि हमारी स्क्रिप्ट है, हमारा मन है, हमारे, हमारा मुंह है, हम जैसा चाहे बोले, जो हम हमारी सोच के हिसाब से बोलते हैं। लेकिन Acting में इट्स डिफरेंट। तो जो हम परफॉर्म करते हैं, जो एक्शंस करते हैं, जो मूवमेंट होती है, वो actor को बिलोंग करती है, actor करता है। लेकिन जो डायलॉग्स होते हैं, जो थॉट प्रोसेस होती है, जो सोच होती है, वो कैरेक्टर को बिलोंग करती है। जब कैरेक्टर सोचता है तब actor परफॉर्म करता है। That is the reason motivation, जो एक थॉट होती है, जो सोच होती है, जो पर्पस होता है, वो बिलोंग करता है उस कैरेक्टर को जो स्क्रिप्ट में लिखा है। लेकिन जो एक्शन होता है, जो मूवमेंट होती है, वो होती है परफॉर्मर की, actor की।
So what is motivation? Motivation एक और सिंपल तरीके से कहा जाए तो वो कैरेक्टर की थॉट है, उसका माइंडसेट है, उसकी सोच है। तो ये हमें motivation कहाँ से मिलेगी? Where to find this motivation? This motivation simply lies in the script, in the character brief जो हमको मिलता है। इसीलिए जब भी हम auditions पे जाते हैं, हमको स्क्रिप्ट मिलती है, हमें समझना जरूरी होता है कि ये जो कैरेक्टर दिया है वो कौन है, क्या है, क्या सोच रहा है, क्यों सोच रहा है, वो अगर ऐसा कर रहा है तो क्यों कर रहा है। उस स्क्रिप्ट में ही हमारा जवाब होता है। अगर हम वो स्क्रिप्ट अच्छे से पढ़ेंगे पंद्रह से बीस बार, तब हमें उस कैरेक्टर की सोच समझ में आती है। प्लस हम उन Casting डायरेक्टर से या राइटर से या डायरेक्टर से हमें पूछना चाहिए कि जो स्क्रिप्ट है इसमें जो कैरेक्टर है वो ये क्यों कर रहा है, उसकी क्या सोच है। ऑफ कोर्स अगर हमारे पास डायरेक्टर नहीं है और हमें सिर्फ स्क्रिप्ट दे दी गई है परफॉर्म करने के लिए, तो हमें ये खुद ढूंढना पड़ेगा। लेकिन अगर हमारे पास सोर्सेज अवेलेबल है, जैसे कि डायरेक्टर है, Casting डायरेक्टर है या राइटर है, तो ऑफकोर्स हम उनसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं कि आपने क्या सोचकर ये कैरेक्टर लिखा है, उनके हिसाब से ये कैरेक्टर क्या है, क्या करता है, उसकी सोच कैसी है। तो वहां से हमें ये सारे इनपुट्स जब मिलते हैं तब हम उस कैरेक्टर में घुसने की कोशिश करते हैं और तब ऑटोमेटिकली हमारे मूवमेंट्स डिसाइड होते हैं। हमें ज्यादा हाथ पैर मारने की जरूरत नहीं होती। तो हमें कैरेक्टर की सोच, उसका दिमाग समझने की बहुत जरूरत होती है और ये सब हमें मिलता है स्क्रिप्ट से। अब आप ये सोच रहे होंगे कि इसमें कौन सी बड़ी बात है, लेकिन जब हम टेक्निकली उस चीज को समझने की कोशिश करते हैं, because ये थॉट हमारी नहीं है, ये थॉट किसी और ने लिखी है और एक actor का काम होता है कि उस थॉट को लोगों के सामने दर्शाए। अगर हम ये थॉट को लोगों के सामने दर्शाते हैं, that itself is acting. Acting is nothing else but expressing the character's thought in the form of actions and dialogues, and हो गया काम हमारा। It's very simple. बस करने का तरीका आना चाहिए, पहले क्या करना है उसके बाद क्या करना है। हम सबसे ज्यादा गड़बड़ी कर देते हैं सब चीजों को मिक्स करके, एंड हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि पहले क्या करें उसके बाद क्या करें। अगर हम एक प्रोसेस फॉलो करेंगे तो Acting बहुत सिंपल हो जाती है, and then we just have to practice it. अब आप ये सोच रहे होंगे कि एक motivation जो होता है वो एक फीलिंग और एक इमोशन भी तो हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, एक इंसान ज़ोर ज़ोर से हंस रहा है, ज़ोर ज़ोर से हंस रहा है, ठीक है? हंसना एक इमोशन है और जिस तरीके से वो हंस रहा है, वो उसका एक्शन है। लेकिन ये बात हमें ध्यान में रखनी होगी कि पहले उसने एक सोचा कि मैं हंसूँगा। जो हमारी थॉट है, वो सबसे पहले हमारे दिमाग के पास जाती है। वेर एज जो इमोशंस और जो फीलिंग्स होती हैं, वो दिमाग के पास थोड़ी बाद में जाती है। ये एक नेचुरल प्रोसेस है, बहुत ही बारीक सी एक चीज़ है जो प्रसन्ना सर ने हाईलाइट की है कि जो एक्शन, जो motivation होता है, वो एक थॉट ही क्यों होता है? वो एक इमोशन और फीलिंग भी हो सकता है, करेक्ट? लेकिन जो थॉट है, सबसे पहले वो जन्म लेती है हमारे दिमाग में, उसके बाद एक्शन होता है। लेकिन जो फीलिंग और जो इमोशन है, वो दिमाग तक जाने में थोड़ा टाइम लेती है कंपेयर टू द थॉट. इसीलिए thought comes first, then emotions and then feelings, उसके बाद एक्शन होता है। इसीलिए a thought is considered to be the right motivation for a character to perform an action. Feelings जो होती है, इमोशन, हंसना, रोना, these are also kind of actions, ठीक है, but they are mainly feelings which are going and converting into an action. But the first जो दिमाग में आया, that was a thought. इसीलिए a thought of a character is the most important aspect to design the action and to continue the character, and हम उसके बाद आगे जाके अपना वीडियो बना सकते हैं या परफॉर्म कर सकते हैं। तो thought is the most important part. तो अगर आज आपको एक स्क्रिप्ट दी जाती है, उसमें एक कैरेक्टर है, तो सबसे पहले हम उस कैरेक्टर को समझेंगे, उसकी थॉट जानेंगे। वो थॉट हमको देगा एक motivation टू डू समथिंग। तेज चलना, बैठ जाना, हड़बड़ाना, ये एक्शंस हैं, या कूदना, या कोई भी पर्टिकुलर एक्शन, या किसी को गोली मार देना, या जो भी एक्शन आपका कैरेक्टर परफॉर्म करेगा, हमें उस कैरेक्टर की थॉट में जाना है, उसका motivation ढूंढना है कि वो ये क्यों कर रहा है। जब हम ये सब कर लेंगे, हमारा कैरेक्टर ऑटोमेटिकली बिल्ड हो जाएगा। तो आज के इस चैप्टर में हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट पढ़ा है, motivation. एंड ये हर एक कैरेक्टर की नीड होती है। जैसे हम इंसानों की नीड होती है भूख, भूख लगती है हमको, हमें खाना जरूरी होता है, खाएँगे नहीं तो बहुत सारी चीजें नहीं हो पाएँगी। वैसे ही कैरेक्टर की एक नीड होती है motivation. अगर उसको motivation ही नहीं है तो वो कोई चीज क्यों करेगा। जैसे थिएटर में हम बोलते हैं ब्लॉकिंग। ब्लॉकिंग मतलब एक कैरेक्टर है, वो यहाँ जाके ऐसे बोलेगा, फिर वो थोड़ी दो कदम आगे जाएगा, फिर वो ऐसे टर्न होगा। जो फिजिकल मूवमेंट्स होती हैं उनको कहते हैं ब्लॉकिंग। तो एक कैरेक्टर वहाँ क्यों जा रहा है?
वो एक कैरेक्टर दूसरे कैरेक्टर से दूर क्यों जा रहा है? ये जो रीजंस है, ये जो क्वेश्चंस है, वो होते हैं मोटिवेशंस। उसका थॉट प्रोसेस क्या है उस टाइम पे? अगर हम सवाल नहीं पूछेंगे एक पर्टिकुलर कैरेक्टर के बारे में, हम उस कैरेक्टर को बिल्ड नहीं कर पाएंगे। जैसे कि आपने सुना होगा कि Sushant Singh Rajput जो बहुत अच्छे actor थे, जितने भी अच्छे एक्टर्स हैं, वो सवाल बहुत पूछते अपने डायरेक्टर्स से या राइटर से कि ऐसा क्यों कर रहा है। जैसे कि Sushant Singh Rajput जो थे, जब उन्होंने प्रिपरेशन की थी धोनी मूवी के लिए, वो धोनी के साथ रहते थे और उन्होंने बहुत सारे सवाल पूछे थे धोनी से। ये धोनी जी ने अपने इंटरव्यू में भी कहा है कि he used to ask so many questions कि मैंने ऐसा क्यों किया, ये क्यों किया, वो क्यों किया। एंड कभी-कभी धोनी जी परेशान भी हो जाते थे कि यार इतने सवाल, लेकिन this is how an actor prepares. अगर आप सवाल नहीं पूछेंगे तो आप उस कैरेक्टर को समझ नहीं पाएंगे। इसीलिए as an actor please don't be afraid of asking questions about the character कि वो क्यों कर रहा है, क्या है, उसका पर्पस क्या है, वो ऐसे बैठा है तो क्यों बैठा है, वो क्या सोच रहा है। अगर हम ऐसे बैठे हैं मतलब कुछ सोच रहे हैं, राइट, दिमाग में है कुछ ख्याल चल रहा है। अगर मैं ऐसे एक तो देखे जा रही हूँ, मेरा थॉट प्रोसेस क्या है, मैं क्या सोच रही हूँ, आप बैठ तो जाओगे ऐसे कॉपी करके, लेकिन जो मेरा थॉट प्रोसेस है वो समझना जरूरी है आपको। इसीलिए खूब सवाल पूछिए, अपने आप से सवाल पूछिए, कैरेक्टर क्यों है ऐसा, क्या है उसके अंदर, क्या बेचैनी है, क्या उत्सुकता है, एक्साइटमेंट किस चीज का है। ऐसे हजारों सवाल जब आप पूछेंगे, कैरेक्टर अपने आप बनता रहेगा एंड फिर आपके अंदर वो कैरेक्टरिस्टिक्स अपने आप घुस जाएंगी। आपको कैरेक्टर को जबरदस्ती कुछ करवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे आप उस कैरेक्टर में आ जाएंगे, उस चीज की समझेंगे, ऑटोमेटिकली जो भी आप करेंगे नेचुरली निकलेगा। जैसे कि हमने पहले वाले वीडियो में ये भी बोला है कि आपकी Acting अननेचुरल क्यों लगती है। अगर वो वीडियो आपको देखना है तो जरूर इस लिंक पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा है तो प्लीज इसे जरूर शेयर करें अपने दोस्तों के साथ या जिसके साथ भी जो Acting को परस्यू करना चाहता है। अगले वीडियो में हम किसी नए टॉपिक के बाद, बारे में बात करेंगे जो कि है ड्रामेटिक एक्शन, जो फिजिकल एक्शन होता है उसके बारे में हम बात करेंगे। Stay tuned for my next video. Thank you and have a lovely day.